दोस्तों नमस्कार, आज मेरे पास आप बकरी देख रहे हैं, शर्मा जी की बकरी, और इसको प्रॉब्लम हो रखी है पिछले तीन दिन से। बच्चा देने वाली है, समय पूरा हो गया। क्यों शर्मा जी, समय पूरा है? समय पूरा हो गया है, लेकिन ये बच्चा दे नहीं रही है, तकलीफ में है। तो इन्होंने मेरे से संपर्क किया कि सर देखिए कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। तो यहाँ पर देखा गया ना तो आ, हलचल बच्चों की जो है वो बहुत ही कम है, यानी मूवमेंट जो है वो बहुत ही कम है। और ऐसी कंडीशन में थोड़ा नज़दीक आओ, हम मूवमेंट को अगर देखें बच्चों के तो देखिए दोनों हाथ नीचे देते हैं और नीचे दे करके और उठाते हैं, और उठाने से बच्चों का मूवमेंट जो है वह पता चल जाता है। यहाँ आप अडर की देखिए, पूरी तरीके से थन भर रखे हैं, यानी कंडीशन ऑल ओवर। यहाँ देखिए गड्ढे पड़ चुके हैं, गड्ढे पड़ चुके हैं। वल्वा को अगर हम देखें तो वल्वर पार्ट काफ़ी काफ़ी ढिले हुए हैं, इतने ज़्यादा तो नहीं हुए, काफ़ी काफ़ी ढीले हुए हैं। और यहाँ से बिल्कुल ये जो मसल्स है बिल्कुल लूज हो चुके हैं। इसका मतलब बच्चे देने की कंडीशन पूरी तरीके से आ चुकी है। अब यहाँ से इधर इधर लाना, यहाँ से अगर हम देखें तो ये त्रिकोण जो है थोड़ा सा कम लटका हुआ है, ये ज़्यादा लटकना चाहिए, ये थोड़ा सा कम लटका हुआ है। ऐसी कंडीशन अगर किसी भी बकरी की हो जाए और बच्चे ना दें तो दो ऐसे देसी फॉर्मूले मैं आज आपको बताने जा रहा हूं, आपको दोनों के दोनों करने हैं। क्यों शर्मा जी?
हाँ सही।
दोनों करने हैं। करना क्या क्या है? पहला काम ये करना है कि आपको 250 से 300 ml दूध लेना है, यानी एक डेढ़ पाव, ठीक है।
हाँ हाँ।
और उस दूध में 50 ml आपको तेल मिलाना है। दो प्रकार के तेल यहाँ पर बहुत अच्छा वर्क करते हैं। नंबर वन जो तेल है वो है तिल का तेल, है ना, तिल का तेल, शीशम ऑयल जिसे बोलते हैं, तिल का तेल बहुत ही अच्छा काम करता है। सेकंड नंबर पर जो वर्क अच्छा करता है वो है सरसों का तेल। तो अगर तिल का तेल मिल जाए वेल एंड गुड। ऐसी बकरी को दूध में तिल का तेल मिला करके सुबह और शाम, यानी रोज़ 100 ml देना है। सुबह शाम आप दो या तीन टाइम दोगे जितने में काम हो जाएगा, आराम से बच्चे दे देगी। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम यानी डिस्टोक या आरओपी वगैरह की प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल भी नहीं होगी। पहला काम ये किया जा सकता है। इसके अलावा अगर एक टाइम हम देते हैं, जैसे एक समय दूध और तेल दे दिया, फिर सेकंड टाइम हम दिन में तीन पहर कर लेते हैं, तीन बार, यानी सुबह के समय दूध और तेल दे दिया, दोपहर के समय गुड़, अजवाइन और सौंठ। लेकिन ध्यान रहे अभी जो देखो पसीना हो रहा है, गर्मी का मौसम है, इसमें आपको गुड़, अजवाइन, सौंठ नहीं देना है, सिर्फ दूध और तेल ही देना है। और तेल में आप तिल का तेल ले लीजिए या फिर मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल ले लीजिए। ये काम अगर आप करते हैं, दो टाइम सरसों का तेल देंगे और दो तीन टाइम देने मात्र से ही बकरी की डिलीवरी हो जाएगी, किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। अभी ये खाने पीने में थोड़ा सा कम है क्योंकि भाई खाएगी पिएगी कम, तो खाएगी पिएगी तो वैसे भी जब तक ये बच्चा नहीं देगी तब तक कम ही खाएगी पिएगी, तो इसकी चिंता आपको करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर पूरा प्रोसेस यही करना है। ऐसे में कई बार क्या होता है कि कोई दर्द की गोली दे दी जाती है कि यार खा नहीं रहे, दर्द की गोली दे दें। दर्द की गोली देने से समस्या हो सकती है, इसीलिए कभी भी दर्द की गोली नहीं देनी है, दर्द रोकने की गोली कई पशुपालक भाई दे देते हैं और फिर समस्या गंभीर हो जाती है। यहाँ अगर नहीं खा रही है तो एक बार के लिए आप उस मैटर को अवॉइड कीजिए, पूरा ध्यान अपना बच्चे पैदा करवाने पर ही दीजिए कि जब ये बच्चा दे देगी उसके बाद ही प्रॉपर ये खाना पीना करेगी। तो दूध और तेल आप दो दिन दे दीजिए, जितने में कंप्लीट काम हो जाता है। अगर मौसम ज़्यादा गर्मी का नहीं है, जैसे आगे सर्दियाँ भी आने वाली है, तो गर्मी का नहीं है तो वहाँ पर आप गुड़, अजवाइन और सौंठ भी दोपहर के समय दे सकते हैं। अभी गर्मी का मौसम है तो अभी प्लीज़ मत दीजिएगा, अभी सिर्फ सुबह और शाम दूध और तेल देना है और आराम से ऐसी बकरी को आप ठीक कर सकते हैं।